Hello guys, this is Arif and welcome to my channel. Today in this video मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप माइनक्राफ्ट पॉकेट एडिशन 1.21 प्लस वर्जन में अपना खुद का सर्वर बना सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। So now let's get started. तो सबसे पहले अपने माइनक्राफ्ट को ओपन करने के बाद एक बात का आपको बहुत ध्यान रखना है कि आपने यहाँ पर साइन इन किया हुआ होना चाहिए। इसके बाद आपको सिंपली सेटिंग्स पर क्लिक करना है। सेटिंग्स में आने के बाद आप यहाँ नीचे आएंगे, जनरल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको दिखाई देगा allow mobile data for online play, इसको ऑन कर देंगे, ओके करेंगे। इसके बाद सिंपली वापस आ जाएंगे। इसके बाद आप अपने गूगल क्रोम को ओपन करेंगे और यहाँ पर अटरनोस लिखकर सर्च करेंगे। पहली वेबसाइट पर क्लिक करेंगे, नीचे आएंगे, यहाँ आपको लिखा हुआ दिखाई देगा your personal Minecraft server, get yours now पर क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ पर दो तरीके से साइन इन कर सकते हैं, साइन अप करके भी साइन इन कर सकते हैं या साइन अप पर क्लिक करके, जिसमें आपको अपना यूज़र नेम पासवर्ड बनाना होगा और उसके बाद आप इजीली लॉगिन कर पाएंगे। और अगर आप चाहते हैं कि बिल्कुल आसानी से साइन इन हो जाए तो आप यहाँ पर नीचे साइन इन विद गूगल पर क्लिक करेंगे। साइन इन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं क्रिएट अ सर्वर का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन शो होते हैं, जावा एडिशन, बेडरॉक एडिशन। अगर आप अपने मोबाइल वाले माइनक्राफ्ट यानी माइनक्राफ्ट पॉकेट एडिशन और बेडरॉक एडिशन के लिए बनाना चाहते हैं तो आप इसको सेकंड वाले को सेलेक्ट करेंगे। जावा एडिशन के लिए बनाना चाहते हैं तो आप पहले वाले को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप बेडरॉक एडिशन को सेलेक्ट करते हैं तो जावा एडिशन के प्लेयर आपके सर्वर में नहीं खेल पाएंगे। प्लगइन्स इंस्टॉल करने के बाद दोनों तरह के प्लेयर्स को आप खिला सकते हैं, Java edition and Bedrock edition. अगर आपको इसकी ज़रूरत है तो आप मुझे कमेंट करके बता देना। इसके बाद आप यहाँ पर अपने सर्वर का एड्रेस क्या रखना चाहते हैं आप इसको एडिट कर सकते हैं, MrArifGT trial. क्योंकि मैं यहाँ पर एक वीडियो बना रहा हूँ इसलिए मैंने एक ऐसा ही ट्रायल सर्वर बनाकर आपको दिखा रहा हूँ। अगर आपने MrArifGT चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने नीचे क्रिएट का एक ऑप्शन आता है, आप इस पर क्रिएट पर क्लिक कर देंगे। इतना करने के बाद यहाँ पर आपका सर्वर तो बन जाता है, बट अभी यहाँ पर बहुत सारे काम और करने हैं। जैसे कि आप ऊपर थ्री लाइंस देख पा रहे हैं, आप इसको इस पर क्लिक करना है, ऑप्शंस पे क्लिक करना है। पहला ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है स्लॉट्स का, यहाँ पर ट्वेंटी लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पर अपने सर्वर में ट्वेंटी प्लेयर्स को खिला सकते हैं। इसके बाद ऑप्शन है गेम मोड का, यहाँ पर सर्वाइवल सेलेक्ट है। आपको अपने सर्वर को किस तरह का रखना चाहते हैं, सर्वाइवल रखना चाहते हैं या क्रिएटिव रखना चाहते हैं, अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना। डिफ़िकल्टी इजी रखना चाहते हैं, पीसफुल रखना चाहते हैं, नॉर्मल रखना चाहते हैं। अब यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जिसको बहुत ज़्यादा ध्यान से देखना, अगर आपके फ्रेंड ने माइनक्राफ्ट को प्ले स्टोर से बाय किया है तो वह, वह तो आपके सर्वर में खेल पाएगा, लेकिन अगर आप चाह रहे हैं, आप चाहते हैं कि जिन्होंने ऐसे ही कहीं से डाउनलोड कर लिया है या फिर क्रैक्ड माइनक्राफ्ट है उनके, वो भी आपके सर्वर में खेल पाएँ, कोई दिक्कत ना आए उनको, तो आप यहाँ पर इस ऑप्शन को इनेबल कर देना। यहाँ पर एक ऑप्शन है अलाउ चीट्स, अगर अलाउ चीट्स को आप इनेबल रखेंगे तो आपके सर्वर में जो प्लेयर्स हैं वो कमांड वगैरह का यूज़ कर पाएंगे। इसके अलावा आप थ्री लाइंस पर क्लिक करेंगे। थ्री लाइंस पर क्लिक करने के बाद सर्वर पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका सर्वर ऑफलाइन दिखा रहा है। आप यहाँ पर नीचे एक बटन देख पा रहे हैं स्टार्ट का, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसको स्टार्ट करने के लिए आपको एक ऐड देखना होगा। कंप्लीट ऐड देखने के बाद आप इसको क्लोज करेंगे। अगर आप ऐड को कंप्लीट नहीं देखेंगे तो आप यहाँ पर सर्वर को स्टार्ट नहीं कर पाएंगे। इतना तो आपको करना होगा फ्री में सर्वर बनाने के लिए। इसके बाद यहाँ पर येस I accept पर क्लिक करेंगे। भाई क्योंकि ये फ्री सर्वर है, दोबारा से आपको स्टार्ट पर क्लिक करना हो, एक ऐड देखना पड़ेगा। दोबारा से ऐड को क्लोज करेंगे। यहाँ पर आपके सामने कंफर्म नाउ का ऑप्शन आ जाएगा कुछ देर में, आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर प्रिपेयरिंग दिखा रहा है, यानी यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना होगा। प्रिपेयरिंग होने के बाद यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा सर्वर जो है वो अब ऑनलाइन दिखा रहा है। अब आप यहाँ पर नीचे आएंगे, देख सकते हैं यहाँ पर शेयर यूआरएल का ऑप्शन है, जिसे आप अपने दोस्त को जोड़ना चाहते हैं यहाँ से शेयर यूआरएल पर क्लिक करके आप जोड़ सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पे जो एड्रेस आपको दिखाई दे रहा है इसको आपको सिंपली कॉपी कर लेना है और यहाँ पर जो आपको पोर्ट दिखाई दे रहा है इसको आपको बिल्कुल याद कर लेना है क्योंकि इसकी अभी हमें ज़रूरत पड़ेगी। नीचे आएंगे, यहाँ पर सॉफ्टवेयर दिखा रहा है, ये बेडरॉक यानी पॉकेट एडिशन का है और यहाँ पर आप वर्जन देख सकते हैं। वर्जन आपको चेंज भी कर सकते हैं चेंज पर क्लिक करके, और अगर आप अपने इस सर्वर को जावा एडिशन में चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से इसको भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर ऊपर आएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐड टू माई सर्वर्स का ऑप्शन है। आप चाहें तो डायरेक्ट यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं, बट हमने यहाँ पर इसका एड्रेस कॉपी कर लिया है। अटर्नोस में जब आपका सर्वर ऑनलाइन दिखा देता है, इसके बाद आपको माइनक्राफ्ट को ओपन कर लेना है, प्ले पर क्लिक करना है, सर्वर्स में आना है, नीचे आएंगे ऐड सर्वर पर क्लिक करेंगे। सर्वर नेम में आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैंने ट्रायल लिख दिया है। सर्वर एड्रेस में आपको उसी सर्वर को पेस्ट कर देना है, जो हमने कॉपी किया था वो यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। पोर्ट को यहाँ पर आप काट के चेंज करेंगे। सबसे पहले जो पोर्ट मैंने आपसे कहा था इसको याद कर लेना है, इस नंबर को, वो यहाँ पर एंटर करेंगे। Server name, address and port enter करने के बाद सिंपली सेव पर क्लिक करेंगे। नीचे आएंगे, यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं लोकेटिंग सर्वर लिखा हुआ आ चुका है। थोड़ा सा वेट करेंगे। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं वेलकम टू द सर्वर, यानी हम हमारा सर्वर जो है वहाँ पर ऑनलाइन है, इसलिए यहाँ पर अब हमारा सर्वर इसने फेच कर लिया है। ज्वाइन सर्वर पर सिंपली क्लिक करना है, प्रोसीड करना है। अब यहाँ पर मोबाइल डाटा देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है, इसीलिए मैंने आपसे शुरू में उस सेटिंग्स को इनेबल करवाया था मोबाइल डाटा वाली। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक एरर शो हो रहा है, there was a problem connecting to the world. अगर आपका भी कुछ इस तरह का कोई एरर आ रहा है तो आप दोबारा से वापस आएंगे माइनक्राफ्ट में, सेटिंग्स में जाएंगे, सेटिंग्स में जाने के बाद आप दोबारा से यहाँ नीचे आएंगे, जनरल पे जाएंगे और यहाँ पर आप इसको सेलेक्ट करेंगे, ऑन विद वाईफाई और मोबाइल डाटा को सेलेक्ट करेंगे, वापस आएंगे, प्ले पर क्लिक करेंगे, सर्वर्स में आएंगे, नीचे आएंगे, दोबारा से एटर्नोस में आएंगे क्योंकि वहाँ पर लोकेटिंग सर्वर दिखा रहा है और यहाँ पर टाइम रहता है, लिमिट रहती है, इतने टाइम के अंदर अंदर आपको ज्वाइन करना है और मुझे ज़्यादा टाइम हो गया इसको समझने में क्या प्रॉब्लम आ रही थी। दोबारा से स्टार्ट करेंगे और इसको दोबारा से चालू करेंगे, सेम वही प्रोसेस रहेगा। यहाँ पर वेटिंग इन क्यू दिखा रहा है, ये प्रॉब्लम बार बार आती है, इसलिए आप क्या करेंगे, यहाँ थ्री लाइंस पर क्लिक करेंगे, इसको रिफ्रेश करेंगे। भाई एक प्रॉब्लम तो है यहाँ पर यार अटर्नोस में, ये दिक्कत है कि यहाँ टाइम काफ़ी ज़्यादा लग जाता है।
तो यहाँ पर आपको फाइव मिनट्स वेट करना होगा। फाइव मिनट्स वेट करने के बाद यहाँ पर कंफर्म नाउ का ऑप्शन आ गया है, इस पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर एक से दो मिनट वेट करने के बाद फाइनली सर्वर ऑन ऑनलाइन आ चुका है, ऑनलाइन हो गया है। और यहाँ छः मिनट के अंदर अंदर मुझे दोबारा से सर्वर को ज्वाइन करना होगा, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगी। फाइनली फिर से मैं माइनक्राफ्ट में आ गया हूँ और यहाँ पर सर्वर्स पे जाना है, यहाँ पे सिंपली ज्वाइन सर्वर पर क्लिक करना है और आपको माइनक्राफ्ट को दोबारा से पूरा काट कर ही दोबारा से ओपन करना है, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी फिर से। कनेक्टिंग टू एक्सटर्नल सर्वर लिखा हुआ आ चुका है, वेट, यहाँ थोड़ा वेट करना है। लोडिंग होने के बाद फाइनली आप सर्वर में ज्वाइन हो जाएंगे। वैसे तो जितनी भी प्रॉब्लम्स आती हैं लगभग मैंने आपको बता दिया है, अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है सर्वर ज्वाइन करने में तो आप मुझे कमेंट करके बताना। और ज़रूरी नहीं है कि आप अटर्नोस से ही सर्वर बनाएं, ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जो आपको फ्री में माइनक्राफ्ट में सर्वर बनाने की सर्विस प्रोवाइड करते हैं। अगर आपको उनके बारे में भी जानना है तो कमेंट करना। और अटर्नोस में ही ऐसी बहुत सारी सेटिंग्स होती हैं, इस पूरा मैनेज करना होता है, सब कुछ अपने हाथ में कंट्रोल लेना है सर्वर का। तो प्लगइन्स वगैरह होते हैं, किस तरह से प्लगइन्स इंस्टॉल करने हैं, सब कुछ अगर आपको जानना है कमेंट करिए भाई, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। अगर एक वीडियो में बताऊंगा बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।